नाकपुर के भूमाफिया ने इंदौर और आसपास के कई लोगों को घर बनाने का सपना दिखाया और 500 करोड रुपे लेकर चंपत हो गया इसमें कई लोगों का रेटायर्मेंट का पैसा था तो कई लोगों की गाड़ी कमाई अब थाना तेजा जी नेगर ने पीडितों की शिकायत के आधार फर आरोपी के खलाब F.I.R. दर्ज कर लिया है थाने के मताबिक क्राइम नंबर 391 अबजलिक 2019 धारा 42034 के तहत वात्सले ग्रुप के संचालक प्रफुल गाड़ गे समेथ अन्य के खलाब पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है लेकिन पुलिस आरोपी को गिरफतार नहीं कर पा रही है जबकि पुलिस रिकार्ड में फरार आरोपी प्रफुल गाड़ गे अब शिकायत करने वालों से समझोते के लिए दबाव बना रहा है लगातार उन से फोन पर समपर्ख कर रहा है कह रहा है कि मामला बाहरी निप्टा लेते हैं और जबकि पुलिस और आरोपी की लोकेशन नहीं मिल रही है पुलिस और आरोपी की मिली भगत से पीड़ित लोग परिशान हो रहा है देखे वीडियो मैं एक सॉक्टर कंपनी में काम करता हूँ और मैंने शीव रेसिडेंसी टू वास्चली बिल्डर नागपूर से मैंने एक प्रेट लिया था जो कि इनका एक इंदोर केंदा प्रोजेक्ट चलता है और मेरा जो प्लाट का साहिज था वो अठारा सो स्कॉर फिट है तो पांसो इवाल और झारा साल के अंदर फोय कोई न्याएं नीं मिला है और यह से बताय गया है कि हम आपको दे रहे हैं लेकिन अभी तक नहां हमें कुछ मिला है और इनसे से कांटेक्ट भी करो तो यह कोई हमें जबाब नहीं देते हैं का आप सब्सक्राइब हैं जल दुआ है तो सब्सक्राइब लोगों के संपर्क में यह भी मुझे पता है मैंने वातसर गुरुप से 2014 में देवाद बाइपास प्लाइट लिया था जिसमें मैंने तीन लाग रुक उनको केज दी उन्होंने बोला था छे मैंने के अंदर रजिश्ट्री होगी मैं कोई मिलता नहीं है और मैं जन्सुनवाई में भी दो बार गया जन्सुनवाई से उनको नोटीस दिया गया लेकिन उस नोटीस का कोई जवाब नहीं कि पुलिस को शिकायत किया पुलिस में शिकायत नहीं लेकि जन्सुनवाई मैंने सब्सक्राइब करें और मैंने वासरली विल्डर्स में चुईस्टो स्कॉयर्फिक का एक प्लाट लिया हुआ है पत्नी के नाम से पूरी भेल मैंने सर्विस किया और पूरा पैसा मैंने अपनी गाड़ी कमी लगाया है इसमें और मैं बहुत परिसान हो रहा हूँ और अभी आट-दस साल हो गए है अभी तक कोई पुलिस में ने रेरा में केस लगाया था रेरा में मेरे फ्यवर में केस लिया हुआ है कि इनका जितना भी पैसा लगाया हुआ है इनको आट परसेंट के दाप्ते इनको वापस किया जाए